इधर देश में एक बार फिर से जातिगत जनगणना पर सियासी संग्राम छिड़ गया है। दिल्ली में संसद से लेकर रायपुर तक इस पर बहस छिड़ गई है। Congress प्रदेश अध्यक्ष Deepak Baij ने कहा कि जिसकी जितनी आबादी उसकी उतनी भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए जातिगत जनगणना कराना जरूरी है। बैज से खास बातचीत की है हमारे संवाददाता जुल्फिकार अली ने।
देश में जातिगत जनगणना को लेकर बहस छिड़ी हुई है। Rahul Gandhi जातिगत जनगणना की बात लगातार बोल रहे हैं। संसद में भी उन्होंने इस मुद्दे को उठाया, लेकिन इसी मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी के एक नेता ने उनकी ही जाति को पूछ लिया। हमारे साथ Congress के प्रदेश अध्यक्ष Deepak Baij हैं, उनसे बात करते हैं। दीपक जी, Rahul Gandhi की जाति पर भी सवाल उठने लगे हैं, बोल रहे हैं जिनकी जात नहीं है वो जातिगत जनगणना की बात कर रहे हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी इस मसले को लेकर बुरी तरह से फंस गई है। न अभी तक 2011 के बाद न सेंसस करा पाया, न उस समय जो गणना हुई उसको डाटा बाहर ला पाई। इसलिए अगर ऑल ओवर देखें तो जिस तरह से हमारे नेता माननीय Rahul Gandhi जी इस मसले को उठा रहे हैं, तो भारतीय जनता पार्टी जवाब देने की स्थिति में नहीं है। इसलिए वो सिर्फ इस मुद्दे को भटकाने के लिए तो इस तरह का भारतीय जनता पार्टी के नेता बात कर रहे हैं।
आपको क्या लगता है कि ये जातिगत जनगणना हो, होना चाहिए? अगर होती है तो इससे क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसान?
क्यों नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। देखिए, आज हर प्रदेश में देखा जाए तो रिजर्वेशन को लेकर लगातार आंदोलन, लगातार हड़तालें, लगातार विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। गुजरात में देखें आप, महाराष्ट्र में देखें, राजस्थान में देखें, हरियाणा में देखें, अन्य राज्यों में देखें, कई ऐसे राज्य हैं जहां जातिगत आरक्षण को लेकर लगातार विरोध प्रदर्शन हुए। इसलिए माननीय Rahul Gandhi जी की सोच है कि देश में जिसकी जितना आबादी उसका उतना हक मिलना चाहिए, इसलिए जातिगत जनगणना जरूरी है।
तो मतलब आपका कहने का मतलब जिसकी जितनी इस देश में आबादी है उस कम्युनिटी को उतना प्रतिनिधित्व संवैधानिक व्यवस्थाओं के तहत मिल जाना चाहिए।
बिल्कुल, क्यों नहीं मिलना चाहिए, बिल्कुल मिलना चाहिए। आखिर भारतीय जनता पार्टी को इससे डर क्या है? प्रधानमंत्री जी तो कहते हैं ओबीसी का नेता हूं, तो ओबीसी की जाति गणना, जाति जनगणना कराने में उसको डर क्या है? कराना चाहिए, क्यों नहीं करा रहे हो? इसलिए हमारे नेता Rahul Gandhi जी कह रहे हैं कि जातिगत जनगणना कराने से देश के सामने एक नया तस्वीर साफ आ जाएगा, हर जगहों पे, हर संविधान संस्था पे, हर जगह पे। इसलिए जिसकी जितना आबादी उसका उतना हक। इसलिए हमारे नेता माननीय Rahul Gandhi जी लगातार कह रहे हैं कि जातिगत जनगणना कराना चाहिए।
हमारे साथ है Congress के प्रदेश अध्यक्ष Deepak Baij. उनका साफ कहना है कि Rahul Gandhi जो बात कर रहे हैं जातिगत जनगणना की, वो उसके साथ हैं और जिसकी जितनी आबादी है उसको उतना प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए, उसको उतना हक मिलना चाहिए और जनगणना होने के बाद ये तस्वीर साफ हो जाएगी और सभी जगह लोगों को उनकी संख्या के अनुसार प्रतिनिधित्व मिल पाएगा। कैमरा पर्सन प्रवीण साहू के साथ जुल्फिकार अली, NDTV.